नमस्कार, samachar bundelkhand में आपका स्वागत है। मैं हूं जॉली। आइए नजर डालते हैं झांसी की खास खबरों पर।
पुलिस कप्तान शिवहरी मीणा की चौकस पुलिसिंग को ठेका दिखाते हुए चोरों ने मेन रोड पर स्थित वरिष्ठ पत्रकार के घर धमा चौकड़ी मचाई। चोरों ने घर में रखी अलमारी को तोड़कर उसमें रखी नकदी और आभूषण उड़ा दिए। इस घटना से पत्रकारों में काफी रोष व्याप्त है, क्योंकि इसके पहले वरिष्ठ पत्रकार मनीष श्रीवास्तव के घर भी लाखों की चोरी इसी थाना क्षेत्र में हुई थी। सीपरी बाजार थाना क्षेत्र स्थित नंदनपुरा मुक्तिधाम के सामने मेन रोड पर पत्रकार कुलदीप अवस्थी का मकान है। इस मकान में उनके माता पिता व भाई रहते हैं, जबकि कुलदीप बगल वाले मकान में रहते हैं। रात को रोज की तरह उनके पिताजी व माताजी मकान के दूसरे हिस्से में सो गए। सुबह जब उठे तो देखा कि सड़क से सटे हिस्से वाले कमरे में रखी अलमारी टूटी पड़ी है और सामान बिखरा पड़ा है। तत्काल इसकी सूचना पुलिस को दी गई। डायल 112 पुलिस ने मौके पर पहुंची और जानकारी ली। कुलदीप के अनुसार अलमारी में लगभग अठारह हजार रुपये, माताजी की सोने की चेन, कान के झुमके, अंगूठी आदि सामान रखा था, जिसे चोर ले गए। पत्रकारों ने पुलिस से चोरी का जल्द खुलासा करने की मांग की है। झांसी से मनीष अली के साथ ब्रजेश परिहार की रिपोर्ट।